तो दोस्तो इस वीडियो में आपको बताऊंगा आपके मोबाइल स्क्रीन को कैसे दूसरे मोबाइल के साथ सेयार कर सकते हैं आपके पास iOS हो या Android हो कोई भी फरक नहीं पर था आपके मोबाइल स्क्रीन को दूसरे मोबाइल स्क्रीन के साथ सेयार कर पाएंगे केसे करना ही यह जानने के लिए आपको वीडियो को एंड तक देखना पड़ेगा उम्मीद यह वीडियो आपको अच्छा लगेगा अगर दोस्तों वीडियो के एंड में आपको वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक कर लेना मुझे कमेंट करके बता आपको कैसा लग अले दोस्तों बीना टाइम को बाए वीडियो को सुरू करते हैं मेरा नाम अनुश कुमार आप सबी देख रहे हैं योटूब चानल बिंग यॉनिक टीवी तो दोस्तों मोबाल स्क्रीन से अर करने के लिए आपके पास फेस्बुक मेसेंजर होना चाहिए सबसे पहरे फेस्बुक मेसेंजर अप्लिकेशन को इंस्ट्राल करके लॉग इन हो जाना और उसके बाद जिसके साथ स्क्रीन से अर करना चाहते हैं उसके इंबक्स में आ जाना उसके बाद आपको उसको वीडियो कॉल करना है कुछ इस तरह से जिस तरह से मैं कर रहा हूँ एक बार वीडियो कॉल रिसिप होने के बाद आपके स्क्रीन पर इस तरह से देखने को मिल जाएगा एक screen sharing का option जो की screen के उपर screen होगा लोगों के साथ देखने को मिल जाएगा इस पर आपको click करना होता है click कर लीजिए उसके बाद आपको पूछा जाएगा messenger will start capturing everything that's display on your screen तो आपको start now पर click करना है उसके बाद आप देख सकते हैं जो भी मेरे screen पे है वो अभी मेरे दोस्त को show कर रहा होगा मैं आपको दूसरे end से भी दिखाऊंगा उससे पहले दिखा देता हूं stop sharing कैसे करें अब पहले इस तरह से आजाए messenger पे फिर से and stop sharing पे click करके stop sharing कर सकते हैं अब दूसरे end से मेरा दोस्त screen share करके आप रोगों को दिखाएगा कि कैसे कोई screen share करता है तो नजर आता है आपके screen पर अब मैं completely phone को छोड़ देता हूं और अभी मेरा दोस्त screen share करने की कोशिस कर रहा है आप देख सकते हैं अब जो मुझे वो दिखाएगा वो मेरे screen पर show करेगा अब दोस्तों देख सकते हैं उसके mobile का completely screen मेरे screen पर आ चुका है और उसके साथ साथ एक छोटा सा minimize o के वीडियो भी आ रहा है आप देख सकते हैं screen के साथ साथ तो ये मेरा खुद का वीडियो है और दूसरा है उसका screen तो इस तरह से आपको देखने को मिल जाएगा और आप बहुत ही आसानी से किसी भी mobile का screen आपके screen पर देख सकते हैं या आपके screen को किसी भी mobile के screen पर ले जा सकते हैं अब जैसा मैं खुद stop sharing करके आपको दिखाया था थोड़ी देर पहले अभी मेरा दोस्त उसी प्रोसेस में आपको stop sharing करके दिखाएगा और stop sharing होते ही उसके वीडियो को आप देख सकते हैं screen पर वापस से कुछ इस तरह से देख सकते हैं तो यह बहुत ही आसन तरीका है इस तरह से आप screen share कर सकते हैं तो उम्मीद है दोस्तों यह वीडियो आपको अच्छा लगा अगर अच्छा लगा वीडियो को लाइक कर लेना मुझे कमेंट करके बते आपको कैसा लगा अगर आप वीडियो को जरू सब्सक्राइब कर लेना अनिक टिवी